Welcome to my YouTube channel MSA EXAMS. दोस्तों, आप यहाँ पर देख सकते हैं etv भारत का न्यूज़ है, बस कुछ देर पहले ही इसको अपडेट किया गया है। देख सकते हैं यहाँ पे न्यूज़ क्या है, आप देख सकते हैं यहाँ पे न्यूज़ में बताया जा रहा है कि बिहार शिक्षक काउंसलिंग की तिथि में हो सकता है बदलाव, जनवरी में बहाली के आसार दिख रहे हैं, ऐसा इस न्यूज़ में बताया जा रहा है। इसमें देख सकते हैं आप यहाँ पर जो गर्दनीबाग में धरना स्थल पर जो लिया गया फोटो है उसको दिखाते हुए क्या लिखा गया है इसके द्वारा, जब तक काउंसलिंग पूरी नहीं होगी तब तक सभी अभ्यर्थी सर्टिफिकेट जांच पूरी नहीं होगी। जब तक सभी अभ्यर्थियों की सर्टिफिकेट जांच पूरी नहीं होगी तब तक शिक्षकों की नियुक्ति पत्र नहीं मिलेगा। वहीं तीसरे राउंड की काउंसलिंग का शेड्यूल बदलने की पूरी संभावना है। देखिए इसका रिपोर्ट को पढ़ते हैं क्या लिखा गया है इसमें। छठे चरण का शिक्षक नियोजन, सिक्स्थ फेज टीचर रिक्रूटमेंट में शिक्षकों को नियुक्ति पत्र का इंतजार है। ठीक है, शिक्षक, शिक्षकों को एक तरफ तो सरकार ने स्पष्ट कर दिया है कि जब तक काउंसलिंग पूरी नहीं होगी और जब तक सभी अभ्यर्थियों की सर्टिफिकेट जांच पूरा नहीं हो, पूरी नहीं होगी तब तक नियुक्ति पत्र नहीं मिलेगा, ऐसा तो सरकार ने स्पष्ट कर ही दिया है। उसके बाद देखिए दूसरी तरफ जो तीसरे राउंड की काउंसलिंग होनी है उसमें भी देरी के आसार हैं। तीसरे राउंड की काउंसलिंग का शेड्यूल बदलने की पूरी संभावना है। अब यह जनवरी में हो सकता है। वहीं आंदोलन कर रहे अभ्यर्थियों का प्रशासन की ओर से जबरदस्ती उठाने का बात शिक्षक में टिक गई है, पूरी उम्मीद सरकार पर टिक गई है। ठीक है, यानी कि जब से उसको उठा दिया गया है अब शिक्षक अभ्यर्थी पूरी उम्मीद सरकार पर टिक गई है कि अब सरकार जो भी करेगा वही हो पाएगा। शिक्षक अभ्यर्थी पप्पू कुमार का कहना है कि जल्द से जल्द चयनित अभ्यर्थियों को नियुक्ति पत्र देने और बाकी जगहों पर काउंसलिंग पूरा कराने के लिए 29 नवंबर से प्राथमिक शिक्षक अभ्यर्थी अनिश्चितकालीन आंदोलन कर रहे थे, लेकिन आंदोलन कर रहे शिक्षक अभ्यर्थियों को आखिरकार प्रशासन ने वहां से हटा दिया। उन्होंने यह भी कहा कि हम सरकार से सिर्फ इतनी अपील कर रहे हैं जी जैसे जैसे अभ्यर्थियों का चयन होता जाए उन्हें नियुक्ति पत्र मिलता जाए, क्योंकि हमें यह डर है कि कहीं इस मामले को लेकर यह नियुक्ति प्रक्रिया लंबी लंबित ना हो जाए। दरअसल शिक्षक अभ्यर्थियों का डर यूं ही नहीं है, क्योंकि छठे चरण के शिक्षक नियोजन की प्रक्रिया वर्ष 2019 में शुरू हुई थी। यह 2019 की बहाली नहीं है, यह 2017 की बहाली है, क्योंकि एसटीईटी का एग्ज़ाम 2017 में ही आयोजित किया गया था। उसके बाद एक के बाद एक कई मामलों को लेकर अभ्यर्थी कोर्ट चले गए, जिसके कारण समय सीमा बढ़ती गई। इस बारे में एनआईओएस डीलर संघ के अध्यक्ष और शिक्षक अभ्यर्थी पप्पू कुमार ने etv भारत को बताया कि अभ्यर्थियों ने प्राथमिक शिक्षा निदेशक और अपर सचिव से मुलाकात की है।
उनका कहना है कि बहुत जल्द पंचायती राज विभाग के साथ उनकी बैठक होने वाली है और जिसमें यह फैसला होगा कि क्या जो शेड्यूल 14 से 22 दिसंबर के बीच काउंसलिंग जारी हुआ है, उसमें काउंसलिंग कराने में परेशानी हो सकती है। लेकिन यह स्पष्ट है कि मुखिया और प्रखंड प्रमुख का निर्वाचन जब तक नहीं हो जाता, तब तक तकनीकी रूप से काउंसलिंग की प्रक्रिया पूरी नहीं हो सकती। पप्पू कुमार ने बताया कि जो शेड्यूल छठे चरण के तीसरे राउंड के लिए जारी हुआ है, उस काउंसलिंग शेड्यूल में 20 से 25 दिनों का बदलाव हो सकता है। etv ने भारत etv भारत ने भी शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव संजय कुमार से बात की। उन्होंने स्पष्ट किया कि मुखिया और प्रखंड अध्यक्ष के चुनाव के बाद ही तकनीकी रूप से हम मेरिट लिस्ट और काउंसलिंग की प्रक्रिया पूरी कर पाएंगे, क्योंकि कई जगहों पर फाइनल मेरिट लिस्ट जारी नहीं हुई है। जब काउंसलिंग की प्रक्रिया होगी उसमें सभी उसमें भी पंचायत प्रतिनिधियों का रहना जरूरी है। ऐसे में मुखिया के चुनाव के बाद प्रखंड अध्यक्ष का चुनाव जब हो जाएगा तभी तभी प्राथमिक शिक्षकों के छठे चरण के नियोजन में 3rd राउंड की काउंसलिंग की प्रक्रिया सही तरीके से पूरी हो पाएगी। संजय कुमार ने बताया कि 31 दिसंबर तक प्रखंड अध्यक्ष चुनाव हो जाने की संभावना है, इसलिए संभवतः जनवरी महीने में अब जनवरी महीने में ही अब प्राथमिक शिक्षकों के 3rd राउंड की काउंसलिंग हो पाएगी। ऐसा आज का जो सचिवालय अपडेट है वहाँ से ऐसा कुछ अपडेट निकल के आ रहा है।